आज आपको mahatma buddha के जन्म के असली स्थान दिखा रहे हैं।
इधर भी कैमरा भी लगा हुआ है। हाँ? कैमरा लगा हुआ है।
यही वो स्थान है। इसके अंदर में क्या है वो सब कुछ आपको दिखाएँगे, अंदर बाहर। वैसे दो स्थान दिखाया जाता है ये mahatma buddha की यादगार में, एक जहाँ जन्म हुआ था और जहाँ mahatma buddha ने तपस्या की थी, जिस पेड़ के नीचे तपस्या किया था, दो यादगार स्थान दिखाया जाता है। तो ये है बुद्ध के जन्म के असली स्थान जो आप देखेंगे।
भेज दीजिए।
इसके अंदर भी हम बाद में दिखाएँगे, पहले इसके बाहर साइड के आसपास में देखें।
कैमरा लगा हुआ है इधर।
देखने के लिए इसको टिकट बना के जाना पड़ता है। तो आपको सब कुछ आपको दिखाएँगे। ये साइड में जो खंडर दिखाया जाता है, सब कुछ इसका रहस्य आपको बताएँगे। और इसका चारों तरफ आप देखेंगे, पहले फर्स्ट टिकट बनाना पड़ता है। तो आप देखेंगे ये है टिकट काउंटर। टिकट बना के ही अंदर जाना पड़ता है। और टिकट बना के जब अंदर में आते हैं, ये खंडर भी दिखाई पड़ता है, जहाँ राजा शुद्धोधन, क्योंकि mahatma buddha का जन्म राज परिवार में है, राजा शुद्धोधन का पुत्र था। आज ये चारों तरफ जो आप खंडर देख रहे हैं, अंदर भी आप देखेंगे कैसे खंडर बना हुआ है। ये मंदिर तो आप जो देखेंगे वाइट मंदिर जो आज हम देखने के लिए रखा है, ये जो मंदिर देखने के लिए, दर्शन के लिए रखा है, ये बाद में बनाया गया है, लेकिन ये Original पुराना नहीं है। ये पुराना, ये तो बाहर में जो खंडर आप देख रहे हैं, अंदर भी खंडर है, आप देखेंगे अंदर में जाकर। आज उसी स्थान पर जैसे mahatma buddha सत्संग करते थे, ऐसे ही वहाँ एक पेड़ है। इस पेड़ के नीचे जो वहाँ बुद्ध शिष्य हैं, वहाँ जो भी आसपास में उसके संग में आते हैं, उनको mahatma buddha के विषय में सत्संग सुनाए जाते हैं। यह है वही स्थान, बुद्ध के जन्म के असली स्थान। और ये बुद्ध भिक्षुक और बुद्ध शिष्य कहें, इस प्रकार से वहाँ कोई बुद्ध भिक्षुक भी रहते हैं। और ये है बुद्ध के जन्म के असली स्थान। अभी इसके अंदर हम जाएँगे, अब देखेंगे अंदर भी क्या है, कैसे खंडर है। वैसे यहाँ कोई भी जाते हैं उनको कैमरा के लिए अलाउ नहीं होता है और टिकट बना के ही जाना पड़ता है। देश विदेश के कई लोग आते हैं ये देखने के लिए। अभी इसके अंदर हम जा रहे हैं। साइड का भी आप दृश्य देख लीजिए, कैसे पेड़ पौधे से हरियाली है, सुंदर दृश्य है। और इसके अंदर में हम जाने के रास्ता से लेकर आपको पूरा लाइव दिखाते जाएँगे, कैसे एंट्री करते हैं, अंदर में क्या है, जहाँ mahatma buddha का जन्म हुआ था, यही वो असली बिल्डिंग है जो आज ये खंडर जैसे आप नीचे देख रहे हैं। जो सबसे पुराना मंदिर, मंदिर नहीं कहेंगे, वैसे राजमहल था जो आज खंडर बना हुआ है। आज से लगभग 2300 वर्ष पहले का, आप सोच सकते हैं 2300 वर्ष पहले mahatma buddha का जन्म हुआ था इसी स्थान पर। और वो आज बिल्डिंग का क्या रह सकता है, कुछ भी नहीं, खंडर है। लेकिन इसी बिल्डिंग में, इसी स्थान पर ही mahatma buddha का जन्म हुआ था, जिसको ऊपर आज मंदिर जैसा बना के रखा है। देश विदेश से लोग आते हैं ये देखने के लिए। पूरा आप देख रहे हैं खंडर जैसा पड़ा हुआ है। और ये mahatma buddha के जन्म का जिस स्थान पर हुआ था, उस स्थान पर ये mahatma buddha की एक मूर्ति रखी है। और यही स्थान जो बाहर से कहीं से भी आते हैं इसी स्थान को देखने के लिए, mahatma buddha के जन्म स्थान को।
बिल्कुल साइलेंस है, अंदर में कुछ भी नहीं है। यही mahatma buddha के जन्म के असली स्थान जो व्हाइट चादर से ढका हुआ है, यही mahatma buddha के जन्म के असली स्थान। बाहर से इस प्रकार से दिखाया जाता है मंदिर को। आसपास में खंडर देखने को मिलता है। उस पुराना कुछ भी नहीं है, लेकिन निशान है खंडर। इस प्रकार से आप जो देख रहे हैं, नेपाल में lumbini में कपिलवस्तु में mahatma buddha का जन्म हुआ था, यही वो स्थान है, यही वो बिल्डिंग है।
इधर भी कैमरा ही लगा हुआ है। हाँ? कैमरा लगा हुआ है।
आपको अगर इस वीडियो को अच्छी लगी तो आपके संपर्क में जो भी है सबको इस वीडियो को शेयर कर दीजिए।